नमस्कार दोस्तों, Foetron Academy में आपका स्वागत है। मेरा नाम हर्ष है। आज मैं आपको एक बहुत ही शानदार फीचर दिखाने जा रहा हूं। इस फीचर को यूज़ करके आप अपने माइक्रोसॉफ्ट Excel के बेसिक फंक्शन को स्ट्रॉन्ग कर पाएंगे दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, आज इस फंक्शन के बारे में हम बात करेंगे वो है if function. जी हाँ, आज हम इंट्रोड्यूस कर रहे हैं दोस्तों if function Microsoft Excel 2019 में। यहाँ मैं आपको बताऊंगा कि आज हम क्या क्या बात करेंगे। तो दोस्तों, इस स्लाइड में जो मैंने पॉइंट्स लिखे हैं, दो पॉइंट्स, उसमें बताया है कि आज हम क्या बात करेंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम दो पॉइंट्स पर डिस्कशन करेंगे सारा। तो पहला डिस्कशन जो होगा हमारा कि if function होता क्या है, और दूसरा डिस्कशन होगा कि if function को हम कैसे कैसे अलग मेथड्स में और अलग तरीके से यूज़ कर सकते हैं माइक्रोसॉफ्ट Excel 2019 में दोस्तों। तो चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर और वहां मैं आपको बताता हूं कि if function होता क्या है दोस्तों। तो दोस्तों, इस स्लाइड पर मैंने कुछ पॉइंट्स लिखे हैं if function के बारे में कि if function क्या होता है। If statements allows you to make a logical comparison between conditions. तो क्या करेगा जो if function है वो आपको लॉजिकल कंपैरिजन करने की कंडीशन देगा। यानी अगर कोई स्टेटमेंट में लॉजिकल कंपैरिजन हो सकता है तो वहां पे आप इफ को जनरल स्टेटमेंट बनाकर कंडीशन कर सकते हैं, एक ट्रू के लिए और एक फॉल्स के लिए। यानी जैसे अगर एक टेबल है, वहां पे एप्पल लिखा है या ऑरेंजेस लिखे हैं, अगर आप चाहते हैं कि एप्पल हो तभी वो स्टेटमेंट ट्रू हो, तो वो if function लगाकर आप कर सकते हैं। तो ये जो आपका रिटर्न में चाहते हैं ट्रू और फॉल्स, चाहे वो टेक्स्ट में भी आ सकता है, वैल्यूज भी आ सकती है, और अगर चाहे तो और भी कैलकुलेशन कर सकते हैं। तो दोस्तों, सेकंड पॉइंट में मैंने लिखा है कि इफ के अंदर जो एडिशनल कैलकुलेशन है वो भी करेंगे हम, और यहाँ पे मैं आपको एक एग्जांपल दिखाऊंगा जिसमें हम सेल्स टैक्स भी कैलकुलेट करेंगे अगर वो कंडीशन ट्रू हुई तो। तो इस एग्जांपल देखने के लिए दोस्तों वीडियो में बने रहें और आगे देखें कि हम इस स्टेटमेंट का कैसे इस्तेमाल करते हैं और कैसे कैसे अलग चीज़ों में हम लगाते हैं। तो दोस्तों चलो माइक्रोसॉफ्ट Excel 2019 में चलते हैं और देखते हैं कि ये प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होगी। तो चलिए दोस्तों हम माइक्रोसॉफ्ट Excel 2019 में आ चुके हैं। यहाँ मैं आपको बताऊंगा कि इस स्टेटमेंट का हम कैसे इस्तेमाल करते हैं। तो चलिए दोस्तों, पहले फंक्शन लगाते हैं इस स्टेटमेंट का। तो दोस्तों याद करो कि मैंने क्या बताया था फंक्शन की सबसे इंपॉर्टेंट चीज़। जी हाँ दोस्तों, आप सही सोच रहे हैं। अगर हमें फंक्शन लगाना है तो उससे पहले क्या होगा, इक्वल टू लगेगा। तो यहाँ पे मैंने इक्वल टू लगाया, उसके बाद मैं फंक्शन लगाता हूँ if function लगा दिया, शिफ्ट और 9 से ब्रैकेट स्टार्ट। अब लॉजिकल टेस्ट क्या है, यहाँ पे मैंने जो टेबल लिया है इसमें एप्पल और ऑरेंज लिखा है।
तो यहाँ पे मैं चाहता हूँ अगर ये एप्पल हो तभी ये स्टेटमेंट ट्रू हो, अदरवाइज ये स्टेटमेंट फॉल्स हो जाए। तो वो कैसे करूँगा, तो मैं यहाँ लॉजिकल टेस्ट कैसे लगाता हूँ। तो देखिए दोस्तों, मैंने if equal to डाल के if function start किया है, उसके बाद शिफ्ट 9 से ब्रैकेट ओपन। तो यहाँ पे देखिए इन्होंने नीचे टेबल दिया है, if function के बाद आप ब्रैकेट स्टार्ट करके लॉजिकल टेस्ट लगाएंगे, उसके बाद कॉमा, वैल्यू if true और वैल्यू if false, तो उसके बाद ब्रैकेट बंद करेंगे। तो हमने if function लगा दिया है। अब लॉजिकल टेस्ट क्या है, अगर एप्पल यानी C9 is equal to double quotation में एप्पल, डबल कोटेशन क्लोज, और उसके बाद कॉमा ट्रू और फॉल्स। तो दोस्तों इस फंक्शन के बारे में पढ़ो। तो जैसे मैं यहाँ पे आपको छोटा सा एक बता देता हूँ। सबसे पहले मैंने इक्वल टू लगाया, उसके बाद if function, अगर C9 equal to apple होता है then statement true होगी, नहीं तो फॉल्स होगी। तो ये आप अपने फॉर्मूला बार में भी देख सकते हैं, ये फंक्शन आ रहा है। और C9 में क्या लिखा है, एप्पल, यानी apple is equal to apple तो ट्रू होगा। अगर oranges is equal to apple कर दूंगा तो ये फॉल्स हो जाएगा। तो देखो यहाँ पे मैं एंटर करता हूँ और ये स्टेटमेंट ट्रू होगी। तो दोस्तों ये स्टेटमेंट ट्रू हो गई। अब मैं ये फंक्शन ड्रैग डाउन कर देता हूँ और नीचे वाले ऑप्शन में देखता हूँ क्या आएगा। तो दोस्तों आना फॉल्स चाहिए और आ भी फॉल्स ही रहा है, क्योंकि यहाँ पे जो ऑरेंज लिखा है वो एप्पल के इक्वल टू में नहीं आता। तो यहाँ पे आप फॉर्मूला देखिए, अगर यहाँ पे फंक्शन सेम लगा हुआ है, आप देखिए बस यहाँ पे C9 की जगह C10 हो गया है, क्योंकि यहाँ एप्पल की जगह ऑरेंज आ गया है। तो ये फंक्शन आप ऐसे लगा सकते हैं दोस्तों। ये तो मैंने बताया आपको कि आप ट्रू और फॉल्स कैसे करेंगे स्टेटमेंट में। अब हम चाहते हैं कि जैसे यहाँ पे एक फंक्शन लगाया हुआ है नीचे, तो देखिए दोस्तों मैंने क्या किया है, यहाँ पे 50 लिखा हुआ है। अब चाहते हैं कि आपकी वैल्यू अगर 50 से नीचे हो, या 51, 52, 58, 59, 70, 80, 99, अगर 100 से कम हो तो सारी वैल्यू को आप सिर्फ दो पॉइंट में डिवाइड करना चाहते हैं, लेस देन 100 और ग्रेटर देन और इक्वल टू 100। तो वो कैसे करेंगे, तो दोस्तों मैं यहाँ आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे मैं फंक्शन लगा डाल के दिखाता हूँ वो कैसे करेंगे। सबसे पहले क्या याद कीजिए, फंक्शन लगाना है तो हमें क्या सबसे पहले पुट करना होता है, जी हाँ, आपको सबसे पहले इक्वल टू डालना है। इक्वल टू डाला, उसके बाद if function लगाया, शिफ्ट और 9 से ब्रैकेट स्टार्ट। लॉजिकल टेस्ट क्या है, इस वैल्यू में अगर 100 से कम है तो लेस देन 100, ये मेरा हो गया लॉजिकल टेस्ट। इसके बाद क्या है, डबल कोटेशन स्टार्ट, तो इसके अंदर अगर 100 से वैल्यू कम हुई तो लिखना जाना चाहिए लेस देन 100 और डबल कोटेशन बंद। उसके बाद अगर वैल्यू फॉल्स हुई तो क्या लिखा जाना चाहिए, डबल कोटेशन ग्रेटर देन और इक्वल टू 100 और डबल कोटेशन बंद और ब्रैकेट भी बंद, शिफ्ट और 0 से। तो दोस्तों ये फंक्शन हुआ ना, देखिए आप बहुत समझदार हैं और जल्दी समझ रहे हैं इस चीज़ को। इसके बाद हम एंटर कर देंगे। अब दोस्तों मैं दिखाता हूँ आपको ये कैसे काम करता है। तो हमने फंक्शन लगा चुके हैं। अब मैं यहाँ पे 99 लिखता हूँ और इसको ड्रैग डाउन कर देता हूँ। तो देखो लेस देन 100 है ये भी। अब मैं इसको 199 कर देता हूँ। देखो ग्रेटर देन और इक्वल टू 100 आ गया, यानी जो वैल्यू मैं कर रहा हूँ उसमें आपको ये सारी चीज़ बता देगा, बस आपको एक बार फंक्शन लगाना है। तो दोस्तों हमें ज़्यादा मेहनत नहीं करनी, हमें बस फंक्शन सीखना है। हम फंक्शन जान जाएंगे तो ये चीज़ हम कितनी भी चीज़ों पे लगा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे मैंने आपको बेसिक स्टेटमेंट बताया, तो चलिए अब थोड़े से कॉम्प्लेक्स कर देते हैं और इसी के अंदर हम जो फंक्शन इस्तेमाल कर रहे हैं इसके अंदर हम एक्स्ट्रा कैलकुलेशन भी करेंगे। जैसा मैंने पहले बताया था मैं आपको एक सेल्स टैक्स का एग्जाम्पल दूंगा, तो वो एग्जाम्पल आ गया है दोस्तों। तो देखिए यहाँ पर एक मैंने टेबल बनाया हुआ है जिसमें विजेट और डू हिकी की क्वांटिटी है, कॉस्ट है, टोटल है, सब टोटल है, सेल्स टैक्स और शिपिंग ऑप्शनल कर रखा है मैंने यहाँ पे। उसके बाद हम टोटल वैल्यू कैलकुलेट करेंगे। तो ये दोस्तों कैसे करेंगे सारा मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों क्या करना है, इसके अंदर हम सेल्स टैक्स ऑप्शनल है, मैंने ऑलरेडी यहाँ पे फॉर्मूला लगाया हुआ है। आप देखिए अगर यस की जगह मैं नो कर देता हूँ तो वैल्यू 0 हो जाएगी और नीचे भी चेंज हो गया। और शिपिंग भी नो कर देता हूँ तो देखिए ये $29 का हो गया। अगर शिपिंग है, इसमें मैं सेल्स टैक्स नहीं लगा रहा हूँ तो ये $36.03 का पड़ेगा। अगर मैं इसे सेल्स टैक्स भी लगा देता हूँ तो ये $38.48 का पड़ेगा। तो ये कैसे किया मैंने, मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या लगाना है, इक्वल टू फंक्शन लगाना है। तो सबसे पहले इक्वल टू if shift और 9 से ब्रैकेट स्टार्ट। अब क्या करेंगे, अगर ये वाली वैल्यू यानी आपकी E33 yes होगा, यानी इसे डबल कोटेशन में यस, तो आपकी F31 की वैल्यू यानी कौन सी दोस्तों, तो आपकी F31 की वैल्यू, ये वाली वैल्यू को हम सेल्स टैक्स से इनटू कर देंगे, सेल्स टैक्स, और इसके बाद हम कोमा लगा देंगे। और अगर वैल्यू फॉल्स होगी तो दोस्तों क्या होना था, 0, और इसके बाद शिफ्ट और 0 से ब्रैकेट बंद और एंटर कर दो। तो दोस्तों आ गया ये आपका $2.45। तो दोस्तों ये आपके पास 4 डिजिट में आ रहा है। इससे पहले वीडियो मैंने आपको बताया था कि आप इसके डेसिमल पॉइंट कैसे कम करेंगे। जी हाँ, आप कंट्रोल और 1 पे जाइए मैंने कंट्रोल और 1 क्लिक कर दिया है, आपके पास नंबर आएगा। यहाँ पे नंबर में आप डेसिमल पॉइंट्स 2 कर दीजिए और ओके कर दीजिए। तो दोस्तों आपका जो पॉइंट था 4 डेसिमल से 2 डेसिमल में कन्वर्ट हो गया। अब मैंने आपको शिपिंग का बताना है कि शिपिंग के अंदर क्या फंक्शन लगा है। तो शिपिंग में दोस्तों जो फंक्शन लगा है उसको भी हम आज कैलकुलेट करेंगे। तो सबसे पहले आप इक्वल टू लगाइए, if function लगाइए, शिफ्ट और 9 से ब्रैकेट स्टार्ट। लॉजिकल टेस्ट क्या है, अगर शिपिंग यानी A35 मेरा डबल कोटेशन में यस है तो मेरी ट्रू वैल्यू का क्या होगा, सम क्वांटिटी से होता है शिपिंग वैल्यू हमेशा, इसको और इसको, यानी D28 to D29 का सम, ब्रैकेट क्लोज करो ताकि इनका सम हो जाए, उसको हम 1.25 से इंटू कर देंगे। और इसका अगर नो होगा यानी स्टेटमेंट अगर फॉल्स होगी तो 0, और उसके बाद शिफ्ट और 0 से ब्रैकेट बंद और इसे एंटर कर देंगे। तो डॉलर दोस्तों क्या दिखा आपको, शिपिंग वैल्यू जो हुई $6.25। अब मैंने टोटल कैसे करा वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। Is equal to करो सम, शिफ्ट और 9 से bracket start, sub total plus sales tax plus shipping, shift और 0 से ब्रैकेट बंद और एंटर। तो दोस्तों आ गया ना आपका $38.48। अब आपको इसमें बहुत सारे डेसिमल दिख रहे हैं, आपको कैसे बताया था मैंने, कंट्रोल और 1 दबाइए, यहाँ पे 13 डेसिमल है, हमें चाहिए सिर्फ 2, और ओके कर दो, $38.48, और इसे यहाँ पे क्लोज कर दो, इसको थोड़ा इधर, इसको थोड़ा इधर। तो ये आपके सारी कैलकुलेशन हो गई है। देखा ना कितना आसान था। एक्चुअली मैं आपको बता दूं ज़्यादा मुश्किल नहीं है, बस आपको एक बार फंक्शन ढंग से सीखना है। आप फंक्शन के प्रैक्टिस कीजिए और अपनी चीज़ें स्ट्रॉन्ग कीजिए। मुझे उम्मीद है आपको यह फीचर अच्छा लग रहा होगा। आप इसको अपनी Excel में ज़रूर प्रैक्टिस करेंगे और इसे बहुत स्ट्रॉन्ग करेंगे। आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और आप क्या-क्या नए फीचर जानना चाहते हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे साथ ऐसे ही जुड़े रहें। मैं जल्द ही नए फीचर लेकर आपके बीच आता हूं। तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड। नमस्कार दोस्तों।